दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि टेक्नोलॉजिकली जापान एक बहुत ही ज़्यादा एडवांस देश है। इसी वजह से जापान के लिए कोई भी टेक्नोलॉजी को डेवलप करना बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है। उसने पास्ट में कुछ ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजीज डेवलप की है जिनका इकोसिस्टम उसके पास मौजूद है और उसी के आधार पर अपने एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हुए वो नई टेक्नोलॉजी को बड़ी आसानी से डेवलप कर सकता है। फिर चाहे टेक्नोलॉजी कितनी भी ज़्यादा जटिल और क्रिटिकल क्यों ना हो। इसी का एक नमूना देखने के लिए मिला कि जापान भी अपना खुद का indigenous next generation fighter jet बनाने जा रहा था, जिसको नाम दिया गया था एफएक्स, जिसके लिए डेफिनेटली एक नेक्स्ट जनरेशन का इंजन भी चाहिए होता और ये काफ़ी हाई थ्रस्ट वाला इंजन चाहिए था। इस वजह से जापान ने इंजन के लिए भी परियोजना चलाई और एक किलो न्यूटन वाले एक हाई थ्रस्ट इंजन को डेवलप करने के लिए सारी तैयारियां कर दी। लेकिन दोस्तों, इसके बावजूद जैसे ही यूके की तरफ से टेम्पेस्ट परियोजना के लिए जापान को ऑफर मिला, उसके बाद जापान ने अपने फाइटर प्रोग्राम को टेम्पेस्ट के साथ मर्ज करते हुए टेम्पेस्ट के साथ ही जुड़ना पसंद किया और इस तरह से यूनाइटेड किंगडम, जापान और इटली द्वारा इस टेम्पेस्ट परियोजना को एक नया नाम भी दे दिया गया, जिसे कहा जाता है जीसीएपी यानी ग्लोबल कॉम्बैट एयर प्रोग्राम, जिसके तहत सिक्स जनरेशन का फाइटर जेट बनाया जाएगा, जिसकी एयरफ्रेम से लेकर इसके एवियोनिक्स, इसके सेंसर्स, इसके वेपन्स और साथ ही इसका इंजन सब कुछ नेक्स्ट जनरेशन का होगा। और सबसे बड़ी बात कि आने वाले कई दशकों तक इसकी सारी टेक्नोलॉजी अनबीटेबल होगी। 2035 में ये फाइटर जेट बनकर तैयार हो जाएगा। अब बड़ी बात यहाँ पर यह है कि इस फाइटर प्रोग्राम के लिए जो सिक्स जनरेशन के लिए यूके द्वारा चलाया जा रहा है, इसमें भारत को भी ऑफर किया गया था कि आप भी आइए और इस फाइटर प्रोग्राम से जुड़िए। चाहे आप अपना एमका फाइटर प्रोग्राम अलग से चला सकते हैं पैरेलली, लेकिन हमारे साथ आप मिलकर कोलैब कीजिए, जिससे आपको सिक्स जनरेशन की टेक्नोलॉजी हासिल होगी। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि यूके की तरफ से काफ़ी ज़्यादा प्रयास किए गए, लेकिन भारत ने अभी तक इस परियोजना के साथ जुड़ने को लेकर किसी तरह का कोई इंटरेस्ट जारी नहीं किया। लेकिन दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में समझने जा रहे हैं कि ये परियोजना भारत के लिए कितनी ज़्यादा इफेक्टिव साबित हो सकती है, इससे हम लोग एक्चुअली क्या हासिल कर सकते हैं जो हमें फ्यूचर तक मदद करने वाला है। वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होगी, एकदम एंड तक देखते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों देखिए, यूके की बात अगर की जाए तो यूके को फाइटर जेट बनाने के फील्ड में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। पुराने कई सारे ऐसे फाइटर जेट वो बना चुका है, कई सारे फाइटर जेट के इंजन बना चुका है जो कि दुनिया में लीडिंग माने जाते हैं। अब भारत भी अपना एमका बना रहा है, लेकिन हम सभी जानते हैं कि यूके जितना एक्सपीरियंस भारत के पास नहीं है और अभी भी एमका के लिए जो सबसे बड़ी परेशानी बनी हुई है वो है इसके लिए एक हाई थ्रस्ट नेक्स्ट जनरेशन का इंजन। वैसे हम लोग इंजन के लिए खुद यूके की ही रोल्स रॉयस, फ्रांस की साफरान और अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक के संपर्क में हैं और तीनों देश हमें टेक्नोलॉजी देना चाहते हैं, इंजन हमारे साथ मिलकर जॉइंटली डेवलप करना चाहते हैं, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी, हम लोग 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाला एक इंजन इन देशों से हासिल कर सकते हैं। उसको और अपग्रेड किया जा सके, भारत खुद के बूते कर सके, इसके लिए आईपीआर और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का भी प्रावधान यहाँ पर रखा जाना है, जिसके लिए भारत भी बहुत मोटी रकम खर्च करने वाला है। सिक्स बिलियन डॉलर्स, ये बहुत बड़ी रकम हो गई। इस रकम के आधार पर हम लोग ये टेक्नोलॉजी और इंजन बड़ी आसानी से हासिल भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर एक प्राइवेट डिफेंस वेबसाइट की तरफ से कुछ अपने ओपिनियन रखे गए हैं, जैसे कि ये इंजन मान लीजिए हमने एमका के लिए डेवलप कर भी लिया 110 किलो न्यूटन वाला, वो आज की तारीख में तो हमारे लिए सफिशिएंट होगा। हमारा एमका मार्क टू जब बनकर तैयार होगा उसके लिए भी मान लीजिए कि वो पूरी तरह से तैयार होगा और परफेक्ट होगा। एमका मार्क वन जो है उसके अंदर भी हम लोगों ने बाद में पुराने इंजन हटाकर जो अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक से लिए गए हैं उन्हें हटाकर नए इंजन के साथ उसे इक्विप कर दिया, तो विशेष कोई समस्याएं हमें नहीं जा सकती। बाद में अगर पावर की और ज़्यादा रिक्वायरमेंट भी रही तो हम लोग इसे अपग्रेड भी कर पाएंगे, क्योंकि आईपीआर और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हमारे पास ऑलरेडी होगा, तो 130 किलो न्यूटन तक भी इसे पहुंचाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों इसके बाद भी क्या ये आने वाले कुछ और दशकों तक हमारे लिए सफिशिएंट होगा? क्योंकि ये बात हम सभी जानते हैं कि फाइटर जेट जिस हिसाब से टेक्नोलॉजिकली एडवांस होते जा रहे हैं, इनके अंदर इस्तेमाल किए जाने वाले वेपन्स, सेंसर्स, रडार सिस्टम्स, ये सारी चीज़ें भी बहुत ज़्यादा अपग्रेड हो रही है। और फिर भी अगर भविष्य की बात की जाए तो यहाँ पर हम लोग ऐसे वेपन्स का ज़्यादा इस्तेमाल करने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम करने वाले हैं, जिसमें सबसे बड़ा नाम आता है लेज़र वेपन का, या जिन्हें डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स भी कहा जाता है। अभी दो दिन पहले ही मैंने आपको खबर दी थी कि भारत का डीआरडीओ Durga 2 नाम से एक लेज़र वेपन बना रहा है, जिसका पहला प्रोटोटाइप 2023 में यानी इसी साल बनकर तैयार भी हो जाएगा। इसके टेस्ट वगैरह हम लोग शुरू कर देंगे, जिसे भारत की तीनों ही फोर्सेस के लिए डेवलप किया जाएगा, थल सेना, वायुसेना और नौसेना। तो क्या इन फ्यूचर जो हमारा 110 किलो न्यूटन वाला इंजन होगा एमका के लिए, क्या वो सफिशिएंट होगा इस तरह के हाई एनर्जी वेपन्स को ऑपरेट करने के लिए, उन्हें प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई देने के लिए? शायद नहीं, क्योंकि हम लोग देख पा रहे हैं कि जापान खुद का एक इंजन बना रहा था जिसका थ्रस्ट होने वाला था शुरुआत में ही एक किलो न्यूटन का। तो अगर हम लोग 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाला इंजन डेवलप कर लेते हैं, उसे 130 किलो न्यूटन तक भी लेकर जाते हैं, तब भी ये हमारे लिए जापान की तुलना में तो कम ही रहा। तो हो सकता है कि इन फ्यूचर इस इंजन का थ्रस्ट हमारे लिए सफिशिएंट ना हो और शायद उस समय तक जियोपॉलिटिक्स की जो स्थितियां हो वो भी बदल चुकी हों और शायद कोई हमें फिर दोबारा से इस तरह की टेक्नोलॉजी न दे। इस वजह से एक डिफेंस वेबसाइट ने अपना ओपिनियन रखा है कि भारत ने एटलीस्ट इंजन के लिए, इंजन की टेक्नोलॉजी हासिल करने के लिए टेम्पेस्ट परियोजना से जुड़ जाना चाहिए। ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियरी होगा। इसी के साथ साथ कुछ और टेक्नोलॉजी जो सिक्स जनरेशन की इसके लिए तैयार की जाएगी वो भी हमें हासिल हो सकती है, जिसका इस्तेमाल हम लोग एमका मार्क टू में कर ही सकते हैं। इसी के साथ साथ कुछ समय पहले हम लोगों ने देखा कि हमारे air chief marshal sir V R Chaudhari ने भी इस तरह की बात कही थी कि अगर ऐसी कोई टेक्नोलॉजी जो एमका के लिए इस्तेमाल की जाती है वो अगर हमें किसी फॉरेन पार्टनर से मिलती है तो डेफिनेटली हम उसे स्वीकार करेंगे। तो कहने का मतलब ये इनिशिएटिव जो होगा ये भारत के एमका प्रोग्राम के लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद साबित हो सकता है। अब इस पूरे मुद्दे पर दोस्तों आपका क्या मानना है? क्या इंजन टेक्नोलॉजी के लिए, एक्चुअली नेक्स्ट जनरेशन इंजन के लिए टेम्पेस्ट परियोजना से भारत ने जुड़ना चाहिए या फिर नहीं? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।